हिमाचर पुलिस द्वारा अपने विभाग के आत्मरक्षा के गुरू में प्रवीन पुलिस कर्मियों द्वारा स्कूली छात्राओं को आत्मरक्षा का प्रशिक्षन दिया जा रहा है इसी कड़ी में पुलिस कर्मी आरक्षी कमल किशोर जो की आत्म रक्षा की बहतरीन कला ताइकॉंडो में भारतिय खेल प्राधी करन्म से मानेता प्राप्त डिप्लोमा कोच भी है इन दिनों स्थानिय गवर्मन्न सीनिय स्केंडरी स्कोल खली ने श्रिम्ला में पिछली पांच दिनों से स्कूली चात्राओं को आत्म रक्षा के गुरू का प्राध्रिक्षन दे रहे हैं इस प्रशिक्षन में स्कूल की लगभग 90 जात्राइं अपनी स्वैम की रक्षा हितू, हाथों एवं पैरू के इस्तिमाल से बिना शस्त्र के विभन रक्षात्मक गुर सीक रही है। का प्रशिक्षन दे चुके हैं। और कई तरह का डिफेंस के बारे में स्खाया जा रहा है, जैसे तरह के आज की डेट में बहुत सारा साइबर क्राइम हो रहा है, उसके रिगार्डिंग भी छात्राओं को हम बता रहे हैं। कितने दिन का शिवर असरे हैं। पाच दिन का शिवर चला जा रहा है, आज हमारा ख्रीनी स्कूल में चौत्था दिन है। वहीं स्कूल के प्रधानाचारे सूरेश पठानिया अपनी स्कूल में चात्राओं के लिए हिमाचल पुलिस और शिक्षा विभाग द्वारा लगाये गए इस आत्मरक्षा के प्रशिक्षन कैम्प से अती उत्साहिब दिखे। उन्होंने बताए कि इस तरह का प्रशिक्षन कैम्प निश्चित तोर पर छात्राओं का आत्म विश्वास और आत्म बल बढ़ाने में एहम भुमिका निभाएगा। पुलिस डिपार्टमेंट की हेल्प लेकरके अपनी लड़कियों को जो है ये अत्म सुरक्षा के लिए ये डिफेंस ट्रेनिंग दे रहे हैं। ये पांच दिन का शिविर है और आज इसका चौथा दिन है।